हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें BPSC TRE 3.0 के आरक्षण को लेकर। BPSC TRE 3.0 के अंदर अगर आप आवेदन करने की सोच हैं या फिर आवेदन करने के बाद में नौकरी लेने की सोच है तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि BPSC TRE 3.0 के अंदर नए आरक्षण नियमों के आधार पर इस भर्ती को करवाया जाएगा, जिसके आधार पर बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के आपको चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। क्योंकि पिछली बार जब BPSC TRE 2.0 निकाली गई थी तो उसमें आप सभी जानते हैं कि लगभग लगभग आप सभी के लिए 16,000 से ज़्यादा ऐसे पद निकाले गए थे जो कि मेल कैटेगरी के अंदर थे। लेकिन उस समय 16,000 से ज़्यादा सीटों पर प्राइमरी में Other State के कैंडिडेट ने प्रतिभाग किया था और वो सीटें पूरे तरीके से अदर राज्यों के अभ्यर्थियों के लिए ओपन थी। लेकिन इस बार ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि उसकी वजह है बिहार में आरक्षण नियमों में किए गए बदलाव को लेकर। इस आरक्षण नियम में बदलाव कर देने की वजह से ऑलमोस्ट 90% जो सीटें रह जाती हैं वो सीधे तौर पे बिहार के राज्य के अभ्यर्थियों के लिए ही होंगी। बाकी की 10% सीटें भी उत्तर प्रदेश या अन्य राज्यों के लिए नहीं है। कैसे, डिटेल में समझते हैं, लेकिन उससे पहले एक यहाँ पे चीज़ें आपको क्लियर कर लेनी चाहिए। तो बिहार शिक्षक भर्ती के अंदर आप जानते हैं कि अब आरक्षण नियमों में बदलाव हो जाने के बाद से यहाँ पर जो श्रेणीवार आरक्षण है उसमें काफ़ी बदलाव हुआ है। सबसे पहले अगर बात की जाए ईबीसी को लेकर, है ना, तो ईबीसी के लिए जो आपको आरक्षण देखने के लिए मिलेगा उन अभ्यर्थियों के लिए लगभग 25% आरक्षण यहाँ पर रिजर्व किया गया है। इसी तरीके से पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों की बात की जाए तो इनके लिए लगभग 18% आरक्षण है। पिछड़ा की हम बात कर लेते हैं, ओबीसी लिख देते हैं शॉर्ट में, ठीक है। फिर इसके साथ अगर बात कर ली जाए एससी वाले अभ्यर्थियों के लिए तो यहाँ पर इनके लिए भी लगभग आप सभी के सामने 20% जो आरक्षण है वो देखने के लिए मिलता है और एसटी वाले अभ्यर्थियों के लिए 2% आरक्षण आता है। जब आप इसको टोटल करेंगे तो अठारह दो प्लस बीस, बीस बीस चालीस और प्लस चालीस और पच्चीस की बात की जाए तो ये 65% बनेगा। अब बहुत सारे अभ्यर्थी कहेंगे कि सर आरक्षण 75% है लेकिन यहाँ तो 65 बन रहा है, तो शायद आप ईडब्ल्यूएस के 10% आरक्षण को भी भूल गए, उसको मिलाकर ये आरक्षण लगभग 75% बन जाता है। अब थंबनेल में तो हमने 90% लिखा है, लेकिन यहाँ 75 का रीज़न क्या है वो भी ध्यान से समझिए। असल में होता क्या है कि जब यहाँ पे बिहार के अंदर वैकेंसी निकाली जाती है तो इसकी एक खासियत है। वो खासियत ये है कि यहाँ पे जैसे कि 100 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है तो इसमें 75% सीटें तो सभी आरक्षित श्रेणियों के लिए रिजर्व की गई हैं। अब बची कितनी सीटें? 25%। लेकिन ये जो 25% सीटें बचती हैं उसमें से भी 50% सीटें, यानी कि 25% का 50% अगर आप निकालें, यानी कि साढ़े बारह परसेंट सीटें जो होती हैं वो महिलाओं के लिए सीधे तौर पे रिजर्व होती हैं। यानी कि अगर आपके पास में 100 सीटों में से 75 सीटें रिजर्व हैं तो उसके बाद बची 25 सीटें, उस 25 का भी 50% अगर आप निकालें तो वो बिहार की महिलाओं के लिए रिजर्व की गई हैं। यानी कि अब अगर आप टोटल करेंगे तो 75 प्लस साढ़े बारह, तो मिलाकर के आप देखेंगे साढ़े सतासी परसेंट आरक्षण यहाँ पे सीधे तौर पे बिहार के अभ्यर्थियों के लिए ही है। अब यहाँ पे बचती हैं साढ़े बारह परसेंट सीटें। अब आप कहेंगे कि साढ़े बारह परसेंट सीटें तो Other State कैंडिडेट इस पर आवेदन कर सकते हैं, तो इसका जवाब होगा नहीं। ध्यान से समझिए, ये जो साढ़े बारह परसेंट सीटें बचती हैं उस पर आपको ध्यान देने योग्य बात ये होगी कि यहाँ पर क्या होता है कि जब किसी भर्ती को लेकर प्रोसेस शुरू होता है तो सबसे पहले अनरिजर्व की सीटें भरी जाती हैं। अनरिजर्व की सीटों क्या होता है आप जानते हैं कि उसमें सभी वर्गों के अभ्यर्थियों को लिया जाता है अगर उनके नंबर जनरल की कट ऑफ के बराबर आते हैं तो। अब चाहे वो ओबीसी का हो, एससी का हो, एसटी का हो या इसके अलावा ईडब्ल्यूएस का या किसी भी कैटेगरी से आता है, अगर उसके कट ऑफ अनरिजर्व से ज़्यादा है, अनरिजर्व के बराबर है, तो उसको नौकरी अनरिजर्व की सीट में मिलेगी। अब अनरिजर्व की सीट किसकी है? जो 25% थी, लेकिन उसमें से साढ़े बारह परसेंट महिलाओं को दे दी, बची कितनी? साढ़े बारह परसेंट। यानी कि साढ़े बारह परसेंट में ओवरलैपिंग को, इस प्रोसेस को ओवरलैपिंग कहा जाता है अंग्रेजी के अंदर। तो ओवरलैपिंग के थ्रू जो नीचे वाली कैटेगरीज हैं ओबीसी, एससी, एसटी, ये सभी अभ्यर्थी इसमें ओवरलैप करेंगे जनरल की कट ऑफ पर, जिनकी कट ऑफ यहाँ पे ज़्यादा बन रही है तो उनको नौकरी यहाँ पे दे दी जाएगी। तो इससे क्या होगा कि जो साढ़े बारह परसेंट सीटें होंगी तो लगभग लगभग तीन परसेंट सीटें ओवरलैपिंग के थ्रू भर जाएंगी। यानी कि ऑलमोस्ट आप मिलाकर के देखें तो अब आपके पास में नौ परसेंट सीटें बचती हैं। इस नौ परसेंट सीटों के लिए इस पे अनरिजर्व मेल के अभ्यर्थी भी होंगे, ठीक है, कहाँ के? बिहार के। इस पे बाहरी राज्य के मेल और फीमेल कैंडिडेट भी होंगे, ठीक है, इन्हीं नौ परसेंट सीटों पर। और इसी में से आप सभी जानते हैं कुछ और आरक्षण भी जोड़ लिए जाते हैं अगर आवश्यकता बढ़ती है तो, जिसको आप जानते हैं फ्रीडम फाइटर के नाम से, एक्स सर्विसमैन के नाम से। इसके अलावा जो भी यहाँ पे कैटेगरीज बचती हैं जो कि यहाँ पर अनरिजर्व की सीटों में से माइनस कर दी जाती हैं। कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो लगभग 90 परसेंट सीटें तो पहले से ही बिहार राज्य के अभ्यर्थियों के लिए सीधे तौर पे इस वैकेंसी में रिजर्व रखी गई हैं। बाकी की जो बची 10 परसेंट सीटें हैं उस पर इस बार चयन लेना आसान नहीं होगा, खुद बिहार के अभ्यर्थियों के लिए भी और बाहरी राज्य के अभ्यर्थियों के लिए भी। और ये चीज़ें मैंने आपको जिस आधार पर समझाई हैं उसको समझने के लिए आप ये देखो, यहाँ पे आप सभी ने देखा होगा, कल के न्यूज़पेपर में जानकारी आप सभी ने देखी थी कि शिक्षक भर्ती में तीसरे चरण में लागू होगा नया आरक्षण का नियम। अब यहाँ पे जब आप आते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ईबीसी के लिए 25 परसेंट सीटें हैं, पिछड़ा वर्ग के लिए 18 परसेंट सीटें हैं और एसटी के लिए एससी के लिए 20 और एसटी के लिए लगभग 2 परसेंट। इसको मिलाएंगे तो पैंसठ परसेंट बनेगा, 10 परसेंट ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का ये प्लस जो अनरिजर्व की सीटें बनेंगी, यानी कि जो 25 परसेंट सीटें अनरिजर्व की बचती हैं उसमें से 50 परसेंट महिलाओं की होंगी, तो कुल मिलाकर सतासी दशमलव पाँच परसेंट आरक्षण तो सीधे तौर पे बिहार के अभ्यर्थियों के लिए। बचा साढ़े बारह परसेंट, इसमें कौन कौन आ जाते हैं? एक्स सर्विसमैन आ जाते हैं, फ्रीडम फाइटर आ जाते हैं और भी अलग अलग प्रकार के। तो उसके बिहाफ में जब यहाँ पे आप सभी का फाइनल जो कट ऑफ बनाया जाएगा तो उसमें बाहरी राज्य के अभ्यर्थियों के लिए निश्चित तौर पर अभ्यर्थियों को एक बड़ा नुकसान देखने के लिए मिलेगा। और इस बार Other State कैंडिडेट के लिए जो राह है वो आसान नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर पिछली बार जो वैकेंसी निकाली गई थी, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, सत्तर हज़ार पदों पर पीआरटी की वैकेंसी थी, अस्सी हज़ार पदों पर थी, उसमें मेल के लिए और फीमेल के लिए लगभग बत्तीस हज़ार सीटें निकाली गई थी। अब इस बत्तीस हज़ार सीटों में से पंद्रह हज़ार आठ सौ के समथिंग फीमेल की थी और सोलह हज़ार दो सौ के समथिंग मेल की सीटें थी। तो जो सोलह हज़ार सीटें निकली थी ना मेल की, इन्हीं पे सभी अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, चाहे वो बिहार का मेल अभ्यर्थी था, चाहे ओवरलैपिंग के थ्रू आने वाले कैंडिडेट थे, या इसके अलावा किसी और कैटेगरी जैसे कि फ्रीडम फाइटर वगैरह के अंदर। तो सोलह हज़ार सीटों में तो एक कंपटीशन का जो लेवल था वो काफ़ी ज़्यादा आप सभी के लिए सिंपल था, लेकिन यहाँ पे नब्बे हज़ार वैकेंसी तो आ रही है, लेकिन ये जो नब्बे हज़ार वैकेंसी है वो अलग-अलग के अंदर है। वन टू फाइव की वैकेंसी अलग है, सिक्स टू एट की वैकेंसी अलग है, नाइन्थ और टेंथ की वैकेंसी अलग है, और इसके अलावा इलेवंथ और ट्वेल्थ की वैकेंसी अलग है। सभी में अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, सभी के अंदर O B C, S C, S T और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है। तो जब आप इसको समराइज करेंगे तो पदों की संख्या नब्बे हज़ार रहने के बजाय बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी। इसलिए इस वीडियो को बनाने का जो मोटिव है ये समझाने की कोशिश है कि बिहार सरकार ने निश्चित तौर पे अपने राज्य के अभ्यर्थियों को बेनिफिट देने के लिए ये प्रोसेस फॉलो किया है और इसमें मुझे कोई बुराई नहीं लगती है। अब बाहरी राज्यों का किसी ने ठेका तो लिया नहीं है, है ना, क्योंकि सभी अपने अपने राज्य के मुख्यमंत्री को ये इस बात को सोच लेना चाहिए कि अगर आप लोगों को नौकरी नहीं दे सकते अपने राज्य को तो आपको अपने गद्दी पर बैठने का कोई अधिकार नहीं है। आज ही इस्तीफा दे दो, किसी दूसरे राज्य के अंदर जाकर हम क्या ही कर सकते हैं। या तो ये मामला पूरे तरीके से क्लियर हो जाए पिचहत्तर परसेंट का, अगर ये पिचहत्तर परसेंट लागू होता है तो Other State कैंडिडेट के लिए कुछ ज़्यादा बचेगा नहीं। उम्मीद है कि सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.